I welcome you all my dear students to my channel Ingenious Study. आज हम सीखने वाले स्टूडेंट English Grammar और स्पोकन, ये दोनों चीज़ की एक सीरीज स्टार्ट करने वाला हूँ स्टूडेंट आज आज के पहले लेक्चर से, ठीक है स्टूडेंट। तो आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ कि ट्रांसलेशन कैसे करना है किसी हिंदी सेंटेंस का English में, ठीक है ना। तो ट्रांसलेशन के लिए क्या चीज़ें रिक्वायरमेंट है, देखो जैसे कि एक सेंटेंस लिखा यह मेरी किताब है, ठीक है ना स्टूडेंट। तो इसको English में ट्रांसलेट करना है तो सबसे पहले एक एक वर्ड को ट्रांसलेट किया, यह को बोल दिया दिस, मेरी को बोल दिया माई, किताब को बोल दिया बुक, है को बोल दिया इज। तो यहाँ पर दिस माय बुक इज ऐसा बन गया। तो क्या ये सही ट्रांसलेशन है स्टूडेंट? क्या English के सेंटेंस को हिंदी में ऐसा लिख पाएंगे? आपको पता है कि ये सेंटेंस क्या है, गलत है, ठीक है ना स्टूडेंट। सही सेंटेंस क्या है, दिस इज माई बुक, ये क्या है, बिल्कुल सही सेंटेंस है। ओके स्टूडेंट, तो यहाँ से क्या पता चल रहा है इस एग्जाम्पल से छोटे से कि हमें सेंटेंस फॉर्म करने के लिए वर्ड्स का मीनिंग तो पता होना ही चाहिए, लेकिन उन वर्ड्स को किस सीक्वेंस में अरेंज करना है, एक प्रॉपर सीक्वेंस, सही क्रम भी पता होना चाहिए वर्ड्स का जिसमें उसे हमें अरेंज करना है, तब English का सही सेंटेंस बन पाएगा। देखो हिंदी भाषा में क्या होता है, शब्दों का एक अलग सीक्वेंस होता है और English भाषा में शब्दों का एक अलग सीक्वेंस होता है। जैसे हिंदी भाषा में ये है यहाँ पर आ गया, वर्ब यहाँ पर आ गई, यहाँ ये है बीच में इज यहाँ पर आ गया, ठीक है ना स्टूडेंट, समझ में आ गया। तो ये एक छोटा सा एक डिफरेंस है। सब्जेक्ट की शुरुआत तो खैर दिस दिस सेम ही होती है, वर्ब की प्लेसमेंट अलग होती है, ऑब्जेक्ट की प्लेसमेंट अलग होती है। सारी चीज़ें हम डिटेल में समझेंगे। अभी तो सिर्फ इंट्रोडक्शन देने वाला हूँ कि मैं आप, आपको पढ़ाने क्या वाला हूँ, ठीक है स्टूडेंट। देखो आपको अगर English बोलना है तो आपको क्या करना चाहिए, जितने भी सेंटेंस आप हिंदी में बोलते हैं, जितने भी टाइप के, सबको ट्रांसलेट करने का तरीका आपको सीखना पड़ेगा स्टूडेंट, ठीक है। उसके बाद सारे सेंटेंस जो आप हिंदी में बोल रहे हैं उसे आप English में कन्वर्ट करके दिमाग में तुरंत आप किसी को भी English में बात कर सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन स्टूडेंट आपके मन में एक बात आ रही होगी कि क्या इस सेंटेंस को यहाँ ट्रांसलेट करते तक जो हमें समय लगेगा वो तो काफ़ी समय लग जाएगा, क्या तब तक सामने वाला हमारी बात सुनने के लिए रुकेगा? नहीं स्टूडेंट, ऐसी कोई बात नहीं है। आपकी स्पीड इतनी फास्ट हो जाएगी कि आप इतने फास्ट चीज़ों को मन में ही ट्रांसलेट कर लेंगे कि पता ही नहीं चलेगा, एकदम फ्रिक्शन ऑफ सेकंड में ये सारी चीज़ें होने लगेगी प्रैक्टिस की वजह से, ठीक है स्टूडेंट। देखो सेंटेंस किस टाइप के हम यूज़ करते हैं, देखो वाक्यों के प्रकार, टाइप्स ऑफ सेंटेंस है। जैसे एक होता है असर्टिव सेंटेंस, अभी आपको पता चल जाएगा सब क्या होता है, अभी एक्सप्लेन कर देता हूँ। आज मैं सिर्फ यही बताने वाला हूँ कि कितने टाइप के सेंटेंस हम बोलते हैं और उन्हें फिर ट्रांसलेट कैसे करना, ये फिर अगले पार्ट्स में धीरे धीरे हम सारी चीज़ें समझेंगे, ठीक है ना। असर्टिव सेंटेंस होता है, एक इंटरोगेटिव सेंटेंस होता है, इंपरेटिव सेंटेंस होता है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस होता है, ठीक है ना। अब देख लेते हैं स्टूडेंट असर्टिव सेंटेंस क्या होता है।
असर्टिव सेंटेंस का मतलब होता है बताने वाले वाक्य स्टूडेंट। आप लाइफ में जो भी वाक्य बोलते हैं सेंटेंस, उसमें आप अपने बारे में किसी को कुछ ना कुछ बताते हैं, अपने काम के बारे में, अपने किसी सामान के बारे में, अपने घर के बारे में, अपने दुकान के बारे में, अपने स्वास्थ्य के बारे में, है ना, अपने भाई के बारे में, बहन के बारे में कुछ ना कुछ आप बताते हैं। तो ये बताने वाले जो सेंटेंस है ना स्टूडेंट, इन्फॉर्म करते हैं आप किसी को कुछ, है ना, उसको बोलते हैं बताने वाले वाक्य कोई असर्टिव सेंटेंस। जैसे कि देखो, मेरा नाम आयुष है, आपने अपना नाम बता दिया। मुझे घर की सफाई करनी है, आपने अपना काम बता दिया, आपको क्या करना है, है ना। <clears throat> राहुल खेल रहा है, राहुल कोई है वो क्या कर रहा है, ये आपने बता दिया यहाँ पर, ठीक है स्टूडेंट। तो इस टाइप की चीज बताने वाले वाक्य। आपने ये भी सुना होगा, ये जो चार टाइप मैंने बताया, अलग भी एक टाइप सुना होगा सेंटेंस का। एक होता है पॉजिटिव सेंटेंस और एक होता है नेगेटिव सेंटेंस। सुना होगा ना, positive sentence, negative sentence. Student, ये जो चार टाइप के जो सेंटेंस जो अभी अभी मैंने आपको बताया, ये पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो सकते हैं। असर्टिव सेंटेंस भी पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी। इंट्रोगेटिव भी पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी, ये भी और ये भी। अभी आपको पता चल जाएगा, है ना। देखो <clears throat> जैसे मेरा नाम आयुष है, <clears throat> ये आपने बताया, लेकिन ये जो सेंटेंस बताया आपने यहाँ कहीं नहीं का यूज नहीं किया है, नॉट का यूज नहीं किया है, कोई नेगेटिव वर्ड का यूज आपने यहाँ पर नहीं किया है, इसलिए हो गया आपका पॉजिटिव असर्टिव सेंटेंस। लेकिन आप ऐसा भी तो बोल सकते हो मेरा नाम आयुष नहीं है, आपने कुछ चीज बताई है ना, क्या बताई कि मेरा नाम आयुष नहीं है, तो नहीं का यूज करके बताया, नॉट का यूज किया आपने, इसका मतलब ये भी असर्टिव सेंटेंस तो है, लेकिन कैसा है, नेगेटिव वाला है। जैसे यहाँ मुझे घर की सफाई करनी है, आपने यहाँ बोल दिया मुझे घर की सफाई नहीं करनी है, तो नेगेटिव टाइप का असर्टिव सेंटेंस है, यहाँ नॉट का यूज किया है, ठीक है ना। तो कोई भी सेंटेंस पॉजिटिव नेगेटिव हो सकता है, अगर नॉट का यूज किया है तो पॉजिटिव, नॉट का यूज नहीं किया है तो नेगेटिव, बस इतना ही सिंपल है। जैसे रा, राहुल नहीं खेल रहा है, ये आपने बता दिया, कोई कुछ नहीं कर रहा है वो आप बता दिया, यहाँ पर कुछ कर रहा है वो बता दिया, कुल मिला के बताने वाले वाक्य हैं, ठीक है। पॉजिटिव चीज बताया, नेगेटिव। दूसरा टाइप आपके सामने इंटरोगेटिव सेंटेंस, मतलब पूछने वाले वाक्य। आप किसी से कुछ भी पूछ लेते हैं, है ना, तो ए, दो टाइप के होते हैं पूछने वाले वाक्य। एक ऐसा पूछने वाला वाक्य होता है जिसका जवाब सामने वाला हाँ या ना में दे सकता है। ये सारी चीजें फिर से बताऊंगा मैं, है ना, ये तो सिर्फ इंट्रोडक्शन है, ठीक है ना। <clears throat> जैसे आपने किसी को बोला क्या तुम्हारा नाम आयुष है, ये ऐसा पूछने वाला वाक्य, ऐसा इंट्रोगेटिव सेंटेंस है जिसका जवाब हाँ या ना में दिया जा सकता है। कैसे पहचानेंगे? हिंदी के इन वाक्यों की पहचान होती कि इसकी शुरुआत होती क्या से, किससे शुरुआत करते हैं, क्या से, है ना। देखो यहाँ क्या आ गया, यहाँ क्या आ गया, क्या राहुल खेल रहा है, तो दो तरीके के सवाल है जिसमें आप जवाब उसका हाँ या ना में दे सकते हो। लेकिन कुछ सवाल ऐसे हैं जिसको एक्सप्लेन करना पड़ता है, जैसे कि मुझे घर की सफाई कब करनी, इसका जवाब हाँ या ना में नहीं दिया जा सकता, तो दूसरी कैटेगरी का इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, ठीक है ना। जैसे अब ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस ये पूरे पॉजिटिव वाले हैं, या नॉट का ये नहीं, नहीं का यूज नहीं किया है। लेकिन ये कुछ और तीन इंट्रोगेटिव सेंटेंस है जो नेगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंस, जहां पर नॉट का यूज हुआ है। क्या तुम्हारा नाम आयुष नहीं है, मुझे घर की सफ़ाई कब नहीं करनी है, क्या राहुल नहीं खेल रहा है? तो इस टाइप के भी सवाल को हम सीखेंगे कि ट्रांसलेट कैसे करना है। देखो मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि किस किस टाइप के सेंटेंस आप लाइफ में यूज करते हैं, उनको अगर ट्रांसलेट करना सीख गए तो आप सीधे English में बात करना ही सीख जाएँगे। ठीक है स्टूडेंट, आगे देखो इंपरेटिव सेंटेंस क्या होता है। यहाँ आप किसी को ऑर्डर देते हैं, सलाह मतलब एडवाइस देते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं, आज्ञा मतलब परमिशन लेते हैं, परमिशन है ना, आज्ञा लेते हैं किसी से, सॉरी सी यहाँ लेते हैं मैंने नहीं लिखा, कोई बात नहीं। तो एडवाइस देना है, सॉरी ऑर्डर देना है, एडवाइस, रिक्वेस्ट करना है, परमिशन देना है किसी को, लेना है किसी से परमिशन, तब आप जो सेंटेंस यूज करते हैं उनको बोलते हैं इंपरेटिव सेंटेंस। जैसे कि दरवाजा बंद कर दो, ऑर्डर दे दिया आपने, तुम्हें वहाँ नहीं जाना चाहिए, एडवाइस देने की वहाँ नहीं जाना चाहिए, कृपया मेरी मदद करो, यहाँ आप विनती कर रहे हैं, रिक्वेस्ट कर रहे हैं, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ, आप किसी से आज्ञा ले रहे हैं, परमिशन ले रहे हैं, है ना। तो इनको कैसे English में चेंज करें, इसके भी रूल है, अलग अलग टाइप को चेंज करने के अलग अलग रूल होते हैं, अलग अलग स्ट्रक्चर होते हैं। समझ में आ गया? देखो ये इंपरेटिव सेंटेंस हो गया। तो स्टूडेंट ये हमने सीखा असर्टिव, हाँ ठीक है, और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस भी एक टाइप है, है ना। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस देख लेते हैं वो क्या है, ठीक है स्टूडेंट, ओके। जैसा कि देख पा रहे हैं ये होता है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। ये क्या होता है स्टूडेंट, जब भी आप अपनी जो इमोशंस है, है ना, अपनी फीलिंग्स है, सडन इमोशन को जस्ट सडनली शो करते हो आप, जैसे आपको अचानक कोई दुख हो गया, कोई सैडनेस को शो करना है, हैप्पीनेस को शो करना है, खुशी की कोई बात है उसको अचानक बताना है किसी को, कोई आपको आश्चर्य हो गया, सरप्राइज हो गया, आप अचंभे की बात है किसी, इसको अचानक किसी को बताना है, तो किस टाइप के सेंटेंस यूज करते हैं उसको बोलते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस। जैसे कि आप बोले हे प्रभु मेरे दोस्त को बचा लो, है ना, तो इसमें क्या कर रहे हैं आप, अचानक से क्या कर रहे हैं, आपने देखा कुछ आपका दोस्त का कहीं एक्सीडेंट हो गया, तो आपने अचानक से सडनली अपने दुख को शो करने के लिए ऐसा बोल दिया आप, हे प्रभु मेरे दोस्त को बचा लो। तो क्या एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, देखो एक्सक्लेमेशन का यहाँ मार्क भी लगा होता है इस टाइप से, ठीक है, इस टाइप से, है ना। अरे वाह हम मैच जीत गए, अरे वाह हम मैच जीत गए, एकदम सरप्राइज होके बोल रहे हो आप, एकदम अचंभित होके बोल रहे हो ना अचानक से, तो ये होता है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, ठीक है ना। यहाँ पर आप खुशी को शो कर रहे हो, यहाँ पर दुख को शो कर रहे थे ना, जो भी है। कितना प्यारा ड्रेस है ना तुम्हारा, अब एकदम सरप्राइज होकर बोल रहे हो वाह what a lovely dress. तो इस सबको कैसे चेंज करना ये भी हम सीखेंगे। उफ कितनी गंदी बदबू है ना, तो ये आप दुख को शो कर रहे हैं, बिल्कुल अचानक से आप कहीं से गुजर रहे हो और आपको बदबू आ गई तो आप बोलोगे अचानक से उफ कितनी गंदी बदबू है ना, है ना, व्हाट अ सैड न्यूज़। जब आप कोई समाचार सुनते हो तो क्या बोलते हो, ओ what a sad news, सही ना। तो इस टाइप के सेंटेंस को कैसे चेंज करते हैं, सबके रूल होते हैं स्टूडेंट, तो वो सारी चीज़ आपको एक्सप्लेन की जाएगी। तो आज के लेक्चर में हमने क्या सीखा, आज के लेक्चर में हमने ये सीखा स्टूडेंट कि सेंटेंस को ट्रांसलेट करने के लिए सिर्फ उसका मीनिंग ही ज़रूरी नहीं होता, उसका एक प्रॉपर सीक्वेंस भी ज़रूरी होता है, ठीक है ना। और दूसरी चीज़, कितने टाइप के सेंटेंस होते हैं और इनको ट्रांसलेट करना अगर आपने सीख गए तो आपको कुछ अलग करने की ज़रूरत नहीं है। तो अगले लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि ट्रांसलेशन एक्सरसाइज की शुरुआत कैसे करें।
कैसे हम सेंटेंस को ट्रांसलेट करना सीखें और कहाँ से हम इसकी शुरुआत करेंगे, किस टॉपिक की, तो हम सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर देंगे। अगले वीडियो का आप वेट कीजिएगा। ओके, तो हर दिन एक वीडियो आएगी और हर बच्चों के लिए, हर टाइप के स्टूडेंट के लिए ज़रूरी है, है ना। फोर्थ से लेकर के किसी भी एज का कोई भी बच्चा इन सारी चीज़ों को देख सकता है। ठीक है student, okay, thank you very much. अगर पसंद आया होगा तो लाइक कीजिएगा। Okay, thank you very much.